दोस्तों, इलाहाबाद हाईकोर्ट ग्रुप सी की परीक्षा जो कि हुई थी कब? 18 दिसंबर को। तो उसमें हिंदी के जो प्रश्न पूछे गए थे उन्हीं प्रश्नों का यहाँ पर हम हल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में क्रोध को दर्शाने वाली मुहावरों का सही समूह क्या होगा? इस मतलब इसमें यह पूछा गया था कि क्रोध को दर्शाने वाले जो मुहावरे हैं इसमें कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ए मतलब लाल पीला होना, इसके अलावा सी खून खौलना और डी, ए सी डी, ये तीनों जो समूह हैं ये क्रोध को दर्शा रहे हैं। पीठ दिखाना का मतलब ये कायरता से होता है, तो बी इसमें शामिल नहीं होगा। तो ए सी डी वाला विकल्प जो था ये सही था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित अलंकारों में से अर्थालंकार का भेद कौन सा है? अच्छा, अलंकारों के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं, आपको याद होगा। शब्दालंकार यानी कि जहां पर शब्दों से वाक्यों में या वाक्यांशों में जादू उत्पन्न होता है, और दूसरा होता है अर्थालंकार जहां पर अर्थ से जादू उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर अर्थालंकार का भेद केवल उत्प्रेक्षा आ रहा है, तो ऑप्शन ए ही इसका करेक्ट है। मनाली में अनेक स्थान देखने योग्य हैं, तो देखने योग्य का मतलब क्या होता है? दर्शनीय से होता है। तो रेखांकित वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा दर्शनीय। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता था कि मनाली में अनेक दर्शनीय स्थान हैं, ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। विग्रह का समास से मिलान करना। अच्छा, समास का जो विलोम होता है विग्रह होता है, ये तो आप जानते ही होंगे। तो यहाँ पर ऋण से युक्त मतलब ये तत्पुरुष समास हो जाएगा, ऐसे मैच करा लीजिए। मुख्य है मंत्री मतलब कर्मधारय समास हो गया। समय के अनुसार अव्ययी भाव, सीता और राम में द्वंद्व समास है, तो आपका इस प्रकार से यहाँ पर मैच कराना था। और देखो प्रश्न जो थे हिंदी में आसान पूछे गए थे, जीएस का जो प्रश्न था वो थोड़ा सा टफ था। जीएस के लिए पहले वीडियो मैंने बना चुका हूँ, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर अभी चेक कर लेना। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। सूची एक को सूची दो से मिलान करिए। कविधन ईश्वर बराबर क्या होगा? कविश्वर हो जाएगा, ठीक है। कविधन इंद्र बराबर कवींद्र, वेदधन अंत ये हो जाएगा आपका वेदांत, और शिवधन आलय बराबर होता है शिवालय। तो इस प्रकार से इसको मैच कराना था। मेरे को अपने मामा के घर जानी है, <laughs> शुद्ध रूप बताना था, तो मुझे अपने मामा के घर जाना था, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में सही वर्तनी वाला शब्द, सही वर्तनी वाला शब्द। अच्छा, गृहस्थ ये तो गलत हो जाएगा, गृहस्थ लिखा जाता है, ऐसे लिखते हैं इसको। कार्यक्रम लिखा गया है, ये क्या होगा? कार्यक्रम होता है, कार्यक्रम। और ये भी गलत लिखा गया है, सही लिखा गया है केवल ऑप्शन डी को। मोटापा और बुढ़ापा शब्दों में प्रत्यय छांटना था, तो ये हो जाएगा आपका पा।
ला उपसर्ग से बनने वाले शब्द नहीं है, तो लापता में ला है, लाजवाब में भी है, लेकिन लॉटरी भी नहीं है, तो यही आपका आंसर बनेगा। और निम्नलिखित में सेठ का स्त्रीलिंग रूप कौन सा होगा? तो ये सेठानी हो जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट है। गद्यांश को पढ़िए और बाकी की जो प्रश्न हैं, पांच प्रश्न हैं, इसका उत्तर देना है आपको गद्यांश के आधार पर। स्वाधीनता मनुष्य का जन्मसिद्ध अधिकार है। मनुष्य को तो क्या सृष्टि के बड़े मनुष्य को तो क्या सृष्टि के छोटे बड़े सभी प्राणियों को यह अधिकार समान रूप से प्राप्त है। किसी भी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कारण से इसकी अप्राप्ति ही पराधीनता कहलाती है। पराधीनता में प्राणी की प्रवृत्तियां कुंठित होकर रह जाती हैं, ध्यान रखना इसका, ठीक है। और स्वाधीनता मनुष्य का जन्मसिद्ध अधिकार है, ये भी याद रखना। कई बार तो पराधीनता का भाव व्यक्ति की सोचने समझने तक की शक्तियों का अपहरण कर लेता है, अंडरलाइन करता हूं, इसको भी याद रखना। इसी कारण सब प्रकार के स्वर्ग सुख मिलने पर भी कोई प्राणी पराधीन बनकर रहना नहीं चाहता है। सोने के पिंजरे में बंद तोता भी कभी सुखी नहीं रहता है। इसी भावना से अनुप्राणित होकर वह अपने पंख और सिर बार बार पिंजरे की सलाखों से टकराता है ताकि उन्हें तोड़कर खुले आसमान में उड़ जाए या सघन डालियों पर बैठकर उन्मुक्त मधुर स्वरों में गीत गाए। जब एक अज्ञानी पक्षी में स्वाधीनता की इतनी तड़प दिखाई देती है तो फिर बुद्धिमान, सजीव और सशक्त मनुष्य का तो कहना ही क्या। ये लाइन देखो, पराधीन व्यक्ति का अपना किसी प्रकार का व्यक्तित्व नहीं होता है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दिया गया है इसी के आधार पर पांच प्रश्न हैं, उत्तर दो। पराधीन व्यक्ति की विशेषता क्या होती है? अपना किसी प्रकार का व्यक्तित्व नहीं होता है, मतलब इसका आ, हो जाएगा ऑप्शन डी सही। प्राणी की प्रवृत्तियां तब कुंठित हो जाती हैं जब वह क्या होता है, पराधीन होता है। पराधीनता का भाव व्यक्ति की कौन सी शक्तियों का अपहरण कर लेता है? तो बोलने ये सब तो छोड़ो, सोचने समझने यानी कि ऑप्शन डी सही है। सोने के पिंजरे की सलाखों से तोता किस भाव से प्रेरित होकर टकराता रहता है? तो ये होगा स्वतंत्र होकर पिंजरे से बाहर जाने के लिए। मनुष्य का जन्मसिद्ध अधिकार क्या है? स्वाधीनता। तो ये हुए पांच प्रश्न। अगला क्वेश्चन था, निम्नलिखित शब्दों के विलोम युग्म शब्द कौन से हैं? तो अस्त का उदय सही है, अरुचि का रुचि सही है, अथ माने शुरू होना, व्यर्थ माने ये गलत हो जाएगा, तो ये जो है बाकी आविर्भाव का तिरोभाव, अनुरक्ति का विरक्ति ये सही है, तो ऑप्शन सी जो है ये यहाँ पर मिसमैच है। होनहार वीरवान के होत चीकने पात, मतलब होनी को टाला नहीं जा सकता, ये नहीं होगा इसका अर्थ। होनहार के लक्षण प्रारंभ से ही प्रकट होने लगते हैं, यही इसका अर्थ होता है, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। रेखांकित शब्द के कारक भेद के उचित विकल्प चुनिए। मैंने राधा को पुस्तक दी, एक बात ध्यान रखना कि ये कर्म कारक नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर लेने देना लेने देने का भाव है, तो जब लेने देने का भाव होता है तो वहां पर संप्रदान होता है, तो ऑप्शन डी सही होगा।
वाक्य में रेखांकित विशेषण का भेद कौन सा है? थोड़ा दूध हमारे लिए भी लेते हैं ना, तो यहाँ पर देखो थोड़ा दूध, थोड़ा जो है क्या है, यह परिमाणवाचक तो है लेकिन निश्चित रूप से नहीं है। थोड़ा का मतलब हो जाएगा अनिश्चित परिमाणवाचक, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पर सही है। भविष्यत काल के भेदों का उचित विकल्प क्या है? तो ऑप्शन ए सामान्य भविष्यत काल और संभाव्य भविष्यत काल। नाना जी फल खरीद कर घर आए, तो फल खरीद कर आए मतलब पूर्वकालिक क्रिया हो चुकी है, घर आए मतलब आ भी चुके हैं, तो मतलब ये पूर्वकालिक क्रिया है, ऑप्शन बी सही है। बाहर कौन आया, प्रश्नवाचक सर्वनाम हो जाएगा ये, ऐसे मैच करा लो। वह अपने आप चला जाएगा, तो ये क्या मतलब हो गया? इसका मतलब हो गया कि बी का वन से मैच हो जाएगा। और यह ले जाओ, ये हो जाएगा निश्चयवाचक, मैं कल चला जाऊंगा पुरुषवाचक, तो ये इसका सही मैचिंग है। सामने के मकान में रहने वाली सुशीला अत्यंत मेधावी छात्रा है। रेखांकित पदबंध का सही विकल्प क्या है? तो सामने के मकान में रहने वाली जो सुशीला है अत्यंत मेधावी छात्रा है, तो यहाँ पर ये जो रेखांकित शब्द है ये क्या है? ये संज्ञा पदबंध है, तो ऑप्शन बी। जिसने लाल कमीज पहनी है वह मेरा पड़ोसी है। वाक्य का सरल वाक्य में रूपांतरण क्या होगा? लाल कमीज वाला मेरा मेरा पड़ोसी है। एक पढ़ कर मुझे हंसी आ रही थी <laughs> जब लाल कमीज पहनी तब पड़ोसी बना, ये मतलब थोड़ा सा हास्यास्पद वाक्य लग रहा था। और जिज्ञासु जिसमें जानने की इच्छा हो, ये मैच कराना था। परोक्ष जो आंखों के सामने ना हो, असक्त जिसमें शक्ति ना हो, निशाचर तो आप जानते ही हैं, रात में घूमने वाला। तो ये 25 प्रश्न हिंदी से पूछे गए थे और 25 प्रश्न जीएस और रीजनिंग से थे। सभी 50 प्रश्न आपके यहाँ पर हो गए हैं। बाकी के जो प्रश्न हैं वो क्रम से आपको मिलते रहेंगे, बने रहिए हमारे साथ। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरूर किया करें। Thank you so much.